कहानी राइटिंग की प्रतियोगता हुई थी ते नौ वर्ष के सुदर्शन जिंग चक्र जी ने मुंशी प्रेम चंजी जो बड़े स्टैबलिश्ट बड़े उस समय सु विख्यात कहानी के लिखते उनको हरा दिया पर उस समय उनकी प्रतिष्ठा को ठेस न लगे तो कि चैन समीती ने सोचा बालक को तो इसे भुसला देंगे चक्र दादा को दूसरा पुरस्कार दिया पहला मुंशी प्रेम चंजी को दिया ताकि प्रतिष्ठा बची रहे चक्र दादा ने उसी दिन से निश्चा कि आप जो कुछ लिखोंगा कनू के विश्य में लिखोंग कर दिया के विश्य में